हेलो फ्रेंड्स, chapter 11 से एग्जांपल नंबर 1 देखिए। Find the curved surface area of a right circular cone whose slant height is 10 centimetre. Curved surface area of right circular cone find करना है जिसकी स्लांट हाइट 10 सेंटीमीटर है। स्लांट हाइट बोलते हैं इस तिरछी वाली साइड को, जिसे हम एल से भी डिनोट करते हैं, ये 10 centimetre. And base radius is 7 centimetre, और इसका बेस सर्कुलर होता है, इसका रेडियस दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर। हमने फाइंड करना है कर्व्ड सरफेस एरिया, तो लिखते हैं curved surface area of cylinder, sorry cone है यहाँ पे तो कोन लिखेंगे हम, कोन। फॉर्मूला होता है पाई आर एल। पाई की जगह पे 22/7 का यूज होता है, आर होता है रेडियस, तो रेडियस यहाँ डायरेक्ट दिया हुआ है क्वेश्चन में 7, और एल होती है स्लांट हाइट, ये भी डायरेक्ट दे रखी है क्वेश्चन में, ये 10 है। सिंप्लीफाई करते हैं तो 7 से 7 पूरा पूरा कट गया, 22 टेन जार हो गया है 220, और एरिया है यूनिट सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर लगेगा। ये इसका आंसर हुआ। इसके बाद देखते हैं इसका एग्जाम्पल नंबर 2। एग्जाम्पल नंबर 2 में है the height of a cone is 16 centimetre. एक कोन की हाइट 16 सेंटीमीटर है। अब जब सिर्फ आपसे हाइट बोला जाए, यानी ये वर्टिकल हाइट है, ये जो बिल्कुल सीधी परपेंडिकुलर होती है, ये यहाँ पे दे रखी है 16 centimetre and its base radius is 12 centimetre, और इसके बेस का जो रेडियस है ये 12 सेंटीमीटर गिवन है। Find the curved surface area and the total surface area of the cone. आपने दोनों तरह के एरिया फाइंड करने हैं, इसका कर्व्ड सरफेस एरिया भी फाइंड करना है, जितना आप ये पर्पल देख रहे हो जो सिर्फ साइड साइड का है, और फिर टोटल सरफेस एरिया भी फाइंड करना है, यानी दोनों फेस का, इस साइड साइड वाले का भी और जो नीचे ये सर्कुलर पार्ट होता है, इन दोनों का मिक्स यानी कि प्लस होके भी, उसको हम टोटल बोलते हैं, जिसमें दोनों फेस आ जाते हैं। तो आपने दोनों ही निकालने हैं। पहले हम फाइंड करते हैं इसका कर्व्ड सरफेस एरिया। पाई की जगह पे 3.14 का यूज करना है। जब बुक में आपसे स्पेशल बोला जाए तो फिर आपको वही यूज करना है, अदरवाइज आप 22/7 यूज करते हैं पाई की जगह पे। तो पहले curved surface area of cone, formula होता है पाई आर एल। पाई की जगह हम लिखेंगे 3.14, आर यानी कि रेडियस, ये डायरेक्ट दे रखा है हमें क्वेश्चन में, ये 12 है, और एल, एल यानी कि स्लांट हाइट। अब क्वेश्चन में स्लांट हाइट आपको डायरेक्ट नहीं दे रखी है, नहीं दे रखी तो फिर आपको फाइंड करनी पड़ेगी। यहाँ हम एल फाइंड कर लेते हैं। एल का फॉर्मूला होता है हाइट का स्क्वायर प्लस में रेडियस का स्क्वायर। हाइट दी हुई है यहाँ पे 16, तो 16 का स्क्वायर प्लस में रेडियस दिया हुआ है 12, तो 12 का स्क्वायर।
16 का स्क्वायर करेंगे तो ये वैल्यू आएगी 256, 12 का स्क्वायर करेंगे तो ये होता है 144। इन दोनों का सम कर लेंगे तो ये अंडर रूट में आ जाएगा 400, 400 का स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो ये आएगा 20। तो 20 सेंटीमीटर इसकी एल यानी कि स्लांट हाइट हो गई है ये वाली, L is equal to 20 centimetre. तो यहाँ 20 से मल्टीप्लाई करेंगे। अब इन तीनों का प्रोडक्ट कर लेंगे तो ये वैल्यू आएगी 753.6 और सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये एरिया है। तो कर्व्ड सरफेस एरिया तो इतना आ गया। अब हम निकालते हैं टोटल सरफेस एरिया। तो total surface area of cone, देखिए टोटल के अंदर ये जो साइड वाला है यानी जो कर्व्ड सरफेस एरिया, इसके अंदर ये सर्कल जुड़ जाता है, यानी पाई आर एल के अंदर सर्कल का एरिया, सर्कल के एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर। तो आप इस तरह भी निकाल सकते हो इस क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि पाई आर एल तो आपने निकाल ही दिया है, ये आपने निकाल दिया, आप सर्कल का एरिया और निकाल दो और उन दोनों को प्लस कर दो, या फिर आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ, total surface area of cone का सीधा डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ और वो फॉर्मूला इनसे ही बनता है। इन दोनों के अंदर पाई आर पाई आर कॉमन आ रहा है, यहाँ से एल बच गया, यहाँ से एक आर बच गया, तो ये total surface area of cone का फॉर्मूला है, हम इसी का यूज कर लेंगे यहाँ पे, pi R L plus R. Pi की जगह 3.14 का यूज करना है, रेडियस क्वेश्चन में दे रखा है 12 सेंटीमीटर और इन ब्रैकेट एल, एल हमने यहाँ फाइंड किया है 20 और रेडियस यहाँ पे 12 दिया हुआ है। सिंप्लीफाई कर लेते हैं, 3.14 को 12 से मल्टीप्लाई करें तो बाहर बाहर में 37.68 आ जाएगा इन दोनों का प्रोडक्ट, और ब्रैकेट के अंदर 20 प्लस 12 ये 32 आ गया। अब इन दोनों नंबरों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 1205.76, एरिया है तो ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो ये इसका टोटल सरफेस एरिया हो गया। क्वेश्चन खत्म।